नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे tandocare forte टैबलेट के बारे में। तो हम जानेंगे इसके बारे में डिटेल में कि ये जो मेडिकेशन है वो कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है, कौन सी बीमारी में ये उपयोगी है, कैसे हम उसका सही उपयोग कर सकते हैं, उसका डोज वगैरह क्या है, प्राइस क्या रहती है, साइड इफेक्ट्स वगैरह क्या डेवलप हो सकते हैं, वार्निंग्स वगैरह क्या रहती है। तो डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर के अंदर tandocare forte टैबलेट के बारे में। तो ऐसे ही समझे कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप medicine कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं tandocare forte टैबलेट के बारे में। तो यह ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स की कैटेगरी में इंक्लूड करते हैं, और ये जो मेडिकेशन है वो ऐसे न्यूट्रिशंस हमें प्रोवाइड करती है कि जो हमारे बोन्स एंड जॉइंट के हेल्दीनेस के लिए जो है वो ज़रूरी है। तो जो जॉइंट रिलेटेड जो खासकर प्रॉब्लम होते हैं उसको ठीक करने के लिए ये दवाई जो है वो यूज़ की जाती है। और उसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो फार्मेट प्राइवेट लिमिटेड जो है उसके मैन्युफैक्चर की जिसका हेड ऑफिस जो है वो बेंगलुरु में है। तो ये जो मेडिकेशन स्पेशली ऐसे न्यूट्रिशन हमें देता है जैसे कि एल आर्जिनिन है, कोलेजन पेप्टाइड्स वगैरह है, सोडियम हाइएल्यूरोनेट है, कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट और विटामिन सी वगैरह उसके अंदर प्रेजेंट है। सभी की क्वांटिटी हम देखें तो एक जो फिल्म कोटेड टैबलेट रहती है उसके अंदर एल आर्जिनिन रहेगा 500 मिलीग्राम जितना, कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट रहता है 200 मिलीग्राम, कोलेजन पेप्टाइड टाइप 1 हम देखें तो 40 मिलीग्राम जितना है, सोडियम हाइएल्यूरोनेट उसके अंदर 30 मिलीग्राम जितना और विटामिन सी जो है वो 12.5 मिलीग्राम जितना एक टैबलेट के अंदर प्रेजेंट होता है। तो अब सभी के बेनिफिट समझते हैं। तो जो कोलेजन पेप्टाइड है उसका बेनिफिट क्या है? तो कोलेजन जो है वो एक प्रोटीन होता है कि जो हमारे स्किन के अंदर होता है, हमारे टेंडन्स में होता है, लिगामेंट्स और हमारे बोन्स के अंदर ये जो वो प्रेजेंट होता है। और ये प्रोटीन के बहुत सारे बेनिफिट्स है, जैसे कि पहला बेनिफिट हम देखें तो joint pain को ये प्रोटीन जो है वो रिलीव करता है। उसी तरह से जो बोन लॉस जो है उसको प्रिवेंट करता है, मतलब कि कई बार क्या होता है कि हमारी हड्डियाँ जो है वो कमज़ोर होने लगती है कि जिसको बोन लॉस हम कहते हैं, और उसके कारण ऑस्टियो आर्थराइटिस या फिर ऑस्टियो आर्थराइटिस के अलावा दूसरी जैसे कि ऑस्टियोपोरोसिस जैसी कंडीशन हो सकती है, फिर आर्थराइटिस की कंडीशन हो सकती है। तो उसको ठीक करने के लिए फिर ये मेडिकेशंस यूज़ कर सकते हैं हम। फिर मसल का जो मांस होता है उसको बूस्ट करने में ये दवाई हमें मदद करती है। उसी तरह से जो स्किन के हेल्दीनेस के लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो काफ़ी हमें मदद करती है। तो ये सब अलग अलग रोल है कोलेजन पेप्टाइड के। तो उस डायग्रामेटिकली आप समझो तो काफ़ी ज़्यादा आपको समझ में आएगा। तो जब भी हमारा कोई जॉइंट तैयार होता है बॉन का, तो वहाँ पे आप देखो कि एक साइनोवियल कैविटी होती है कि जहाँ पे साइनोवियल फ्लूइड जो है वो प्रेजेंट होता है कि जो ये आप ब्लू कलर का फ्लूइड देख रहे हैं। फिर टेंडन वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आप देखो तो लिगामेंट्स वगैरह है, आर्टिकुलर कार्टिलेज वगैरह होता है। तो इन सब के प्रॉपर फॉर्मेशन के लिए कॉलेजन प्रोटीन का होना ज़रूरी है कि जो हमें ये टैबलेट को लेने से मिलता है। फिर कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट का यहाँ पे काफ़ी अच्छा ज़्यादा बेनिफिट है। तो कॉन्ड्रोइटिन का काम हम देखें तो वो क्या करता है, जो कॉन्ड्रोसाइट्स जो होते हैं, कॉन्ड्रोसाइट्स करके सेल आते हैं, उनको जो है वो प्रोटेक्ट करता है अच्छे से, उनके फॉर्मेशन में मदद करता है कि जिससे कार्टिलेज का अच्छे से स्ट्रक्चर तैयार होता है। तो यहाँ पे डायग्राम में आप समझो तो ये जो वाला भाग आप देख रहे हैं वाइट कलर का, तो ये जो है वो है हमारा कार्टिलेज का भाग है और उसके डेवलपमेंट में हेल्प करते हमें ये कॉन्ड्रोसाइट्स। तो कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट क्या करता है, ये कॉन्ड्रोसाइट्स को अच्छे से मेंटेन करने में मदद करता है, उनके डेवलपमेंट में मदद करता है। अच्छे से कॉन्ड्रोसाइट्स जो है वो हेल्दी रहते हैं कि जिससे कारण ये जो स्ट्रक्चर जो है वो अच्छे से बना रहता है। वरना क्या होता है प्रॉब्लम कि ऑस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन प्रोड्यूस होती है, बिकॉज ये कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट जो है वो एक केमिकल है कि जो हमारे अंदर प्रेजेंट होता है कि जो कॉन्ड्रोसाइट्स के डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। अगर उसकी कमी हो जाती है तो क्या होता है कि ये जो हेल्दी जॉइंट होता है और उसमें ये इस तरह से प्रॉपर कार्टिलेज होता है, बट आगे जाके क्या होता है वो कार्टिलेज डैमेज होने लगता है और इस तरह की कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि कार्टिलेज वीक होने के कारण क्या होता है कि एक आर्थराइटिस की कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है। तो ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए ये tandocare forte टैबलेट जो है वो आप ले सकते हैं कि जिससे आपको कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट मिलता है। उसके अलावा एल आर्जिनिन भी यहाँ पे प्रेजेंट है। तो एल आर्जिनिन क्या करता है, प्रोटीन को बिल्डअप करने में मदद करता है, ब्लड फ्लो इंक्रीज करता है जॉइंट के एरिया में, फिर जो joint pain होता है उसको रिड्यूस करता है और वहाँ पे सूजन वगैरह है तो उसको भी कम करने में जो है वो मदद करता है। तो ये बेनिफिट्स मिलता है हमें एल आर्जिनिन से। फिर सोडियम हाई एल्यूरिनेट जो है वो एक लुब्रिकेंट की तरह काम करता है कि जो ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है, कि जब स्पेशली लुब्रिकेशन से कारण क्या होता है कि जो हमारे बॉन्स होते हैं और जो जॉइंट्स होते हैं वहाँ पे क्या होता है कि फ्रिक्शन होता है और फ्रिक्शन के कारण जो है वो जब आप चलते हैं तो चलते समय दर्द होता है, घुटनों से आवाज़ आने लगती है, तो उसको प्रिवेंट करने में ये सोडियम हाइलुरोनेट जो है वो आपको मदद करता है। तो स्पेशली आपकी मूवमेंट जो है उसको सपोर्ट करता है कि जैसे आप इजीली चल पाते हैं और जॉइंट रिलेटेड इश्यूज जो है वो सॉल्व होते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देखो कि कार्टिलेज का भाग आप देख सकते हैं कि जो वाइट कलर का है और उसके बीच में आप देखो तो ये साइनोवियल फ्लूइड प्रेजेंट होता है कि जिसके अंदर हाई एल्यूरोनिक एसिड जो है वो प्रेजेंट होता है, कि जो एक लुब्रिकेंट की तरह काम करता है। कि यहाँ पे आप डायग्रामेटिकली अच्छे से समझिए तो ये ऊपर वाला बोन है और ये नीचे वाला बोन है, दोनों के बीच में ये जो मेन एक जॉइंट तैयार होता है, तो जॉइंट में एक प्रॉपर लुब्रिकेशन बना रहे कि जिससे आपको दर्द ना हो चलते समय, तो वो प्रोवाइड करता है ये सोडियम हाइएल्यूरोनेट। तो ये भी प्रेजेंट है ये tandocare forte के अंदर। फिर विटामिन सी यहाँ पे प्रेजेंट है कि सी क्या करता है, डिले करता है प्रोग्रेशन ऑफ ऑस्टियोआर्थराइटिस। कि ऑस्टियोआर्थराइटिस समझे कि किसी को हुआ है तो उसको जो है वो डैमेज होने का जो टाइम होता है वो डिले कर देता है। कि समझे कि आ, किसी के बोन जो है वो सिर्फ दो महीने में डैमेज हो रहा है तो उसको डिले करके ये ट्वेल्व मंथ तक भी ले जा सकता है। तो इस तरह से क्या करता है, एक सपोर्ट करता है as a stress and reduces swelling को मदद करने में मदद करता है, कि जिससे क्या होता है कि आपके जो जॉइंट्स होते हैं और उस वो डैमेज हो रहा है ऑस्टियोआर्थराइटिस से, तो वो डैमेज जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिले हो जाता है। तो इसी तरह से ये मेडिकेशन के यूज़ हम देखें तो जो Bone and joint रिलेटेड जो इश्यूज होते हैं, जैसे कि आपको टेंडन वगैरह में सूजन आ गई है, लिगामेंट्स वगैरह में प्रॉब्लम हो रही है, जॉइंट वगैरह में सूजन देखने को मिल रही है, और उसके अलग अलग नाम जैसे कि आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन है, आर्थराइटिस की कंडीशन डेवलप हो रही है। उसी तरह से जो इस तरह से कंडीशन फॉर्म होती है कि आपके फिंगर्स में भी इस तरह से आर्थराइटिस या फिर ऑस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन प्रोड्यूस होती है। तो और इसके कारण क्या होता है कि जो फिंगर्स होती है उसमें इस तरह से बेंडिंग या फिर ट्विस्टिंग जैसा जो है वो देखने को मिलता है। तो ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए tandocare forte टैबलेट जो है वो यूज़ की जाती है। अब बात करते हैं उसके डोज की। तो एक टैबलेट लेनी होती है आपको हर दिन, और जो उसका जो कोर्स रहता है वो रहता है खासकर तीन से लेकर छः महीने का कोर्स रहता है। पर ध्यान ये रखना है कि हर दिन सिर्फ और सिर्फ एक ही टैबलेट लेनी होती है। अब बात करते हैं उसके प्राइस की। तो पंद्रह टैबलेट की समझो कि आप ये पूरा पैकिंग PURCHASE करते हैं तो उसकी प्राइस रहती है फाइव थर्टी रुपीज़ के आसपास। साइड इफ़ेक्ट्स हम देखें तो कुछ माइनर साइड इफेक्ट ही होते हैं यह मेडिकेशन, जैसे कि नोजिया वॉमिटिंग होता है, डायरिया जैसे कंडीशन प्रोड्यूस होती है। उसी तरह से स्टमक में दर्द होता है कुछ लोगों को, सिर दर्द जैसा फील करते हैं, पर जैसे जैसे मेडिकेशन आपको सूट हो जाती है तो ये साइड इफेक्ट्स होना जो है वो आपको बंद हो जाते हैं। फिर ध्यान ये रखना है कि अगर आपको एलर्जी है, ये जो इंग्रेडिएंट्स हमने डिस्कस किए इसमें से किसी भी इंग्रेडिएंट की एलर्जी है तो ये मेडिकेशन को नहीं लेना चाहिए, बिकॉज इसके कारण आपके स्किन के ऊपर इस तरह से रैशेस बन सकते हैं, एलर्जिक रिएक्शंस वगैरह डेवलप हो सकते हैं, तो ये खास ध्यान रखना है। फिर सेफ्टी की हम बात करें कि अगर आप प्रेग्नेंट है या फिर प्रेगनेंसी का प्लानिंग कर रहे हैं तो अच्छे से आपको पहले कंसल्ट करना चाहिए आपके गायनेकोलॉजिस्ट को, और उसी के बाद ही tandocare forte टैबलेट को आप यूज़ कर सकते हैं। उसी तरह से किसी का लीवर फेलियर है तो भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें, रीनल फेलियर के पेशेंट भी उसको यूज़ ना करें।
तो ऐसे ही डिटेल में समझा है ना है आपको किसी भी दवाई के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप medicine कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.